नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, वीडियो को देखने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। दोस्तों आज हमारा पार्ट 28 है और इसमें हम देखने वाले हैं 128 महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और सब कुछ इसमें आपको मिलेगा। जीके के प्रश्न, हिंदी, उत्तराखंड बीच बीच में आते रहेंगे अलग अलग। पहले थोड़े प्रश्न उत्तराखंड के, हिंदी, फिर इस तरह से सामान्य ज्ञान के, फिर उत्तराखंड, तो इस तरह से फिर बीच में कंप्यूटर, तो इस तरह से दोस्तों बीच में सब कुछ आता रहेगा। और आज 128 प्रश्न है, फिर कल को रहेंगे एक सौ उनतीस महत्वपूर्ण प्रश्न। तो इसी तरह से दोस्तों ये सीरीज हमारी जारी रहेगी। जो अभ्यर्थी नए हैं, अगर आपने और पार्टों को नहीं देखा है तो दोस्तों आप प्लेलिस्ट में आकर ज़रूर से देख लीजिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और लगभग दोस्तों जो वीडियो की लंबाई रहती है और दोस्तों जो अवधि रहती है वो रहती है तीस मिनट से लेकर चालीस मिनट के बीच में रहती है, तो लगभग इतनी मिनट की वीडियो की अवधि रहती है। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो शुरू करते हैं आज के महत्वपूर्ण प्रश्नों को। तो पहला प्रश्न है दोस्तों हमारा यहाँ पर, शुरुआत होगी दोस्तों हर रोज की तरह ही उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों से। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, भूमक उड्यार स्थित है। तो भूमक उड्यार दोस्तों आपको बताना है चमोली, टिहरी, पौड़ी या फिर देहरादून। दोस्तों जो भूमक उड्यार है ये हमारा टिहरी में, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न यहाँ पर, पिंडर नदी का उद्गम स्थल है। तो पिंडर नदी का उद्गम दोस्तों हो जाएगा पिंडारी ग्लेशियर। तो बिल्कुल आसान प्रश्न है, ऑप्शन नंबर सी, पिंडर नदी का उद्गम हो जाएगा पिंडारी ग्लेशियर। और मिलम से कौन सी नदी निकलती है ग्लेशियर से, पिथौरागढ़ में है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। मिलम से सभी अभ्यर्थी जरूर बताएगा मिलम ग्लेशियर से कौन सी नदी निकलती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और अभी हाल के एग्जाम में पूछा गया था और उससे पहले भी ये आया था। हरिद्वार पर आधारित न्यूज इन इंडिया, हरिद्वार पर आधारित पुस्तक न्यूज इन इंडिया लिखी है। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। एनी बेसेंट, सलमान रुश्दी या फिर जॉब फ्रांसिस वाइट। तो दोस्तों इसका सही उत्तर रहेगा यहाँ पर जॉब फ्रांसिस वाइट, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, news in India Job Francis White, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला है, श्री नंदा देवी राजजात यात्रा किस गांव से प्रारंभ होती है? तो ये आपको यहाँ पर बताना है किस गांव से प्रारंभ होती है। अब दोस्तों रैणी तो ये मत करना क्योंकि चिपको आंदोलन से संबंधित है, ये नहीं होगा, ये हो जाएगा यहाँ पर कांसुआ। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, नंदा राजजात यात्रा ये यहाँ से कांसुआ गांव से प्रारंभ होती है। अगला प्रश्न है, राज्य में कौन सी जनजाति भूमसेन देवता की पूजा करती है? दोस्तों ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे भी आपको हल्के में नहीं लेना है। भूमसेन देवता की दोस्तों जो पूजा करती है इसका सही उत्तर हो जाएगा बोक्सा। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बोक्सा करती है भूमसेन देवता की पूजा।
अगला प्रश्न है, धनुष तीर्थ कहा गया है। धनुष तीर्थ कहा गया है, ये आपको यहाँ पर बताना है। धनुष तीर्थ सुरकुंडा, नरेंद्र नगर, चंद्रबदनी या फिर देव प्रयाग। तो दोस्तों धनुष तीर्थ इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए हमारा देव प्रयाग को। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न यहाँ पर तीलू रौतेली, तीलू रौतेली दोस्तों धनुष तीर्थ यह है, टिहरी गढ़वाल को कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन है नहीं। तो देवप्रयाग, देवप्रयाग को समस्त तीर्थों का शिरोमणि, समग्र पापों का विनाशक। अगला प्रश्न यहाँ पर तीलू रौतेली की घोड़ी का नाम क्या था? मधुली, बिंदुली या फिर सूर्या। दोस्तों तीलू रौतेली की घोड़ी का नाम था बिंदुली, ये भी एग्जाम में आया होता। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की जगवाल फिल्म किस भाषा में बनी है? तो ये भी दोस्तों एग्जाम में आ सकता है, पहले पूछा भी गया था। तो जगवाल फिल्म दोस्तों ये बनी थी गढ़वाली में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, जगवाल फिल्म जो है गढ़वाली में बनी थी। निर्माता नहीं दे सकते पारेश्वर गौड़। अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य में दाकुनी नृत्य किया जाता है। दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। राज्य में दाकुनी नृत्य किया जाता है देहरादून, उत्तरकाशी, चमोली या या फिर दो दो देहरादून है। तो जगह दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हमारा चमोली में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, दाकुनी नृत्य किया जाता है दोस्तों चमोली में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, स्वर्ण ताल का पुराना नाम क्या है? हरा बांध, सुमार ताल या फिर भालू बांध। दोस्तों इसका सही उत्तर है यहाँ पर भालू बांध। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। कहाँ है भालू बांध? दोस्तों रानीखेत में है, रानीखेत में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और कब बना था? जब मैं वहाँ गया था तो वहाँ पर लिखा हुआ था 1903। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है यहाँ पर, कलाविदों का शिरोमणि किस शासक को कहा जाता है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों ये भी। तो कलाविदों का शिरोमणि कहा जाता है महाराजा सुदर्शन शाह को। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, कलाविदों का शिरोमणि। सभासार नामक ग्रंथ की रचना की थी और टिहरी की जनता इनको बोलंदा बद्रीश के नाम से भी पुकारती थी। तो सुदर्शन शाह हो जाएगा इसका सही उत्तर, सभासार नामक ग्रंथ की रचना की। अगला प्रश्न है यहाँ पर, उत्तराखंड का जड़ी बूटी शोध संस्थान किस जनपद में स्थित है? दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, जनपद ही आया है यहाँ पर, तो ये हो जाएगा चमोली। उत्तराखंड में जड़ी बूटी शोध संस्थान दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर चमोली में है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, चमोली के गोपेश्वर में, गोपेश्वर में है, उन्नीस सौ नवासी में बना था। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में फिर से बन सकता है। अगला प्रश्न यहाँ पर, उत्तराखंड में निम्न में से सबसे बड़ा राजमार्ग है। तो ये यहाँ पर पूछा गया है उत्तराखंड में सबसे बड़ा राजमार्ग है। तो दोस्तों ये पुराने के हिसाब से है, तो अट्ठावन दोस्तों इसका उत्तर है, लेकिन जो नया है वो दोस्तों सात हो जाएगा, ये नहीं होगा। अगला, उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीकृत जनपद कौन सा है? दोस्तों ये जनसंख्या नगरीकृत दोस्तों ये यहाँ से प्रश्न बन सकता है, जनसंख्या से भी प्रश्न बनते हैं एग्जाम में। तो उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीकृत दोस्तों इसका उत्तर है यहाँ पर देहरादून।
तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। सर्वाधिक नगरीकृत जिला है देहरादून। एग्जाम में सीधे सीधे बन सकता है, तो आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, शिखर फॉल किस जनपद में है? शिखर फॉल किस जनपद में है? दोस्तों इसका उत्तर ये भी कहाँ है? तो देहरादून में है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, देहरादून के राजपुर में है शिखर फॉल। तो ये आपको बिल्कुल याद रखनी है। और राजपुर एससी सीट भी है और यहाँ बारिश भी होती है ठीक ठाक, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना ही हो जाएगा यहाँ पर Dehradun Shikhar fall. Shikhar study point तो ये अल्मोड़ा में। अगला प्रश्न है यहाँ पर, टिहरी का घंटाघर कीर्ति शाह ने किसकी याद में बनाया था? तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। टिहरी का घंटाघर कीर्ति शाह ने किसकी याद में? कर्णावती की, महारानी एलिजाबेथ या फिर महारानी विक्टोरिया? दोस्तों ये बनाया था महारानी विक्टोरिया की याद में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला माड़ा पास है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारे हिसाब से चमोली होना चाहिए क्योंकि ऑप्शन या फिर कोई एग्जैक्ट होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो इस तरह से दिया हुआ है, कहीं और जगह भी पूछा गया था तब, इसलिए हो जाएगा यहाँ पर उत्तराखंड में। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही, सॉरी सी हो जाएगा उत्तराखंड में, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड की सबसे गहरी झील है? नैनीताल, द्रोणताल, गिरिताल या फिर नौकुचिया ताल। तो दोस्तों इसका क्षेत्र हो जाएगा नौकुचिया ताल उत्तराखंड की गहरी झील है, ये भी नैनीताल में है। द्रोणताल ये और गिरिताल दोस्तों ये है उधम सिंह नगर जनपद में। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ हिंदी के प्रश्न देखने को मिलेंगे। उत्तराखंड के दोस्तों ज़्यादातर साठ सत्तर प्रश्न लगभग आपको देखने को मिलेंगे उत्तराखंड के, तो आप बने रहिएगा, बीच बीच में आते रहेंगे। और उससे पहले दोस्तों अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तो अगला प्रश्न यहाँ पर पद्मावत की भाषा है। पद्मावत दोस्तों जो मलिक मोहम्मद जायसी का है पद्मावत। पद्मावत के दोस्तों अवधि है। अवधि से आपको एक तो पद्मावत याद रखना है, एग्जाम में बन सकता है, और इसके अलावा रामचरितमानस आपको याद रखनी है तुलसीदास की। रामचरितमानस और जो ये पद्मावत है ये अवधि भाषा में, ये दोनों आपको याद रखनी है, ये प्रश्न एग्जाम में बन सकता है। अगला प्रश्न है विनय पत्रिका। पहली बात दोस्तों विनय पत्रिका किसकी रचना है? तो विनय पत्रिका भी गोस्वामी तुलसीदास की है। तो विनय पत्रिका दोस्तों अवधि नहीं है, अवधि नहीं है विनय पत्रिका दोस्तों ये हो जाएगा ब्रज भाषा में। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही उत्तर, विनय पत्रिका ब्रज में है और रामचरितमानस दोस्तों ये है हमारी अवधि में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर बिहारी, बंगाली, उड़िया और असमिया भाषाओं का विकास निम्नलिखित में से किससे हुआ है? अब दोस्तों सिर्फ आपको बिहारी का विकास किससे हुआ है ये एग्जाम बन सकता है, बंगाली का किससे, उड़िया का किससे या असमिया का। असमिया का पूछ दिया या उड़िया का पूछ दिया तो आधे विद्या मतलब जो अभ्यर्थी हो तो उससे बेहोश हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको सभी मिल रहे हैं, तो इन चारों को याद रखिएगा क्योंकि बिहारी के बारे में ज़्यादा पढ़ा होगा। तो बिहारी का हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी मागधी, और बिहारी के साथ ही उड़िया और असमिया ये सभी आपको लेनी है। तो इसका उत्तर होगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, मागधी। अगला प्रश्न है, पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी और, और गुजराती अपभ्रंश किस रूप से निकली है? सिर्फ एग्जाम में बनेगा कि राजस्थानी, ये राजस्थानी किस रूप से निकली है, किस ये अपभ्रंश से निकली है। तो दोस्तों ये सीधे सीधे बनेगा, तब आप बताएंगे शौरसेनी। पश्चिमी हिंदी शौरसेनी की है, गुजराती शौरसेनी की है, राजस्थानी शौरसेनी की है। अब ज़्यादातर अभ्यर्थियों ने पश्चिमी हिंदी पढ़ा हुआ है, बाकी गुजराती और इसको कम पढ़ा हुआ है। तो एग्जाम में यहीं से प्रश्न बनेगा कि राजस्थानी किस अपभ्रंश से, तो शौरसेनी, तो बन सकता है एग्जाम में। अगला प्रश्न है, ब्रज भाषा का विकास किससे हुआ है? तो अभी हमने देखा था, तो ये भी हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी शौरसेनी। दोस्तों हिंदी के हमने काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न देखे, ये सिलेबस में है, बिल्कुल आपको हल्के में नहीं लेना है। अगला प्रश्न यहाँ पर हिंदी का ही है, हिंदी में स्वतंत्र रूप से बोले जाने वाले अक्षर क्या कहलाते हैं? दोस्तों बिना किसी रुकावट के बोले जाते हैं, यानी कि स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं, तो हो जाएगा दोस्तों स्वर। बिल्कुल आसान प्रश्न है, तो आपको याद रखना है स्वर है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, क कौन सा व्यंजन है? क कौन सा व्यंजन है? क दोस्तों हो जाएगा कंठी। पूरा क वर्ग आप ले सकते हैं, क ख ग घ सब ये दोस्तों हमारे हो जाएंगे कंठी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कंठी, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, हिंदी वर्णमाला में वर्णों के कितने प्रकार हैं? चार, तीन, एक, दो। तो वर्णमाला में वर्णों के प्रकार दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हमारा दो। तो इसका उत्तर होगा वर्णों के प्रकार हैं, तो दो हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, निम्न में से उच्चित व्यंजन का उदाहरण कौन सा है? क तो हो नहीं सकता, ल पार्श्विक और द्र भी नहीं होगा। दोस्तों ये हो जाएगा ड ढ, ये इस तरह के जो होते हैं बिंदी लगे वाले, ये हो जाएगा उच्चित व्यंजन, ऊपर की ओर उछला हुआ। तो ये जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही, लुंठित र पार्श्विक ल और बाकी ये तो हमने क देख लिया, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है प वर्ग। अब वर्ग में दोस्तों वर्ग का मतलब क्या है कि उसमें पांच होने चाहिए, जैसे क वर्ग कह दिया तो क ख पूरा पांच तक, मतलब ये जैसे प वर्ग है तो प फ ब भ म पूरे आ जाएंगे, पूरे क वर्ग मतलब पूरे पांच तक। दोस्तों ये होते हैं हमारे ऑप्शन नंबर भी हो जाएगा कि मूर्धा हो नहीं सकता, ट वर्ग, कंठी क वर्ग, ओष्ठी हो जाएगा इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर बी। अगला है अ ई उ को कहा जाता है, तो इसके साथ ही दोस्तों अ ई और उ और इसके अलावा री को और जोड़ लीजिए तो हो जाएगा दोस्तों हमारा ह्रस्व स्वर। ह्रस्व स्वर आपको याद रखने ये हो जाएंगे ह्रस्व स्वर। बाकी जितने बचे जितने बचे वो हो जाएंगे दीर्घ स्वर। बाकी अब बड़ा जो आ है, आ कर रहा हूँ जो बड़ी है, आ है, आ बच गया, फिर जो बड़ा वो होता है वो सब, वो सभी जो बच गए उन आप ए आई उन आप ले सकते हैं दीर्घ स्वर में, तो वो सभी दीर्घ स्वर में आएंगे। बाकी ह्रस्व स्वर हमने जान लिया ऑप्शन नंबर ए। बाकी प्लुत स्वर में आ जाएगा ओम। अगला प्रश्न है आ स्वर ध्वनि आ और ओ के बीच की ध्वनि है, तो हो जाएगा उसको संभव नहीं, नहीं, यहाँ, तो हो जाएगा हाँ ऑप्शन नंबर, क्योंकि यहाँ पर लगा हुआ है तो ऑप्शन नंबर ए।
अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर कुछ थारू जनजाति से यहाँ पर प्रश्न हमें देखने को मिल रहे हैं। थारू का प्रातःकाल के भोजन को क्या कहा जाता है? थारू का प्रातःकाल के भोजन को क्या कहा जाता है? दोस्तों ये हो जाएगा हमारा कलेवा कहते हैं थारू लोग, ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, थारू का दोपहर का भोजन, इनका दोस्तों जो दोपहर का भोजन होता है ये होता है हमारा, ये ऑप्शन नंबर इसका सही उत्तर होगा मिंगी, मिंगी। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, जो इनका दोपहर का भोजन है मिंगी और शाम का भोजन हो जाएगा बेरी। अगला प्रश्न है, थारों का सायकाल का भोजन कहलाता है। दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर बेरी, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, चरई किस जनजाति का पर्व है? एग्जाम में आ गया तो बहुत कम अभ्यर्थी इसको सही कर पाएंगे। चरई, थारू, भोटिया, बोक्सा या फिर जौनसारी। दोस्तों ये हो जाएगा चरई, ये हो जाएगा थारू का, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, गढ़वाल की झांसी की रानी के नाम से किसे जाना जाता है? तीलू रौतेली, गुलेरिया, कर्णावती या फिर जिया रानी। दोस्तों कर्णावती नहीं है, कर्णावती तो नाक कटनी रानी, ये तो नहीं है। इसका उत्तर रहेगा यहाँ पर तीलू रौतेली। गढ़वाल की झांसी की रानी जाना जाता है दोस्तों तीलू रौतेली, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, तीलू रौतेली। अगला प्रश्न है, जॉन ऑफ आर्क किसे कहा जाता है? तो कर्णावती को नहीं, कमलेंदुमती को नहीं, जिया रानी को भी नहीं, जॉन और जॉन ऑफ आर्क कहा जाता है तीलू रौतेली को। <coughs> अगला प्रश्न है यहाँ पर, श्रीदेव सुमन का मूल नाम क्या था? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, श्रीदेव सुमन का मूल नाम क्या था? रामदत्त बड़ौनी नहीं, इसका उत्तर का दोस्तों यहाँ पर श्रीदत्त बड़ौनी। श्रीदेव सुमन का मूल नाम था, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, श्रीदत्त बड़ौनी। ये रामकृष्ण यादव दोस्तों, ये बाबा रामदेव का नाम है। इसका उत्तर रहेगा यहाँ पर Shridatt Badauni, option number B. अगला प्रश्न है, मनसा देवी मंदिर कहाँ है? तो मनसा देवी मंदिर दोस्तों ये हो जाएगा हमारा हरिद्वार में। हरिद्वार में है मनसा देवी मंदिर, चंडी देवी मंदिर काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हैं, तो हरिद्वार में है, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, कौन सा मंदिर धार्मिक, कौन सा धार्मिक स्थल हरिद्वार में है? भारत माता मंदिर, नीलेश्वर महादेव, मनसा देवी मंदिर। तो भारत माता मंदिर दोस्तों ये भी है, नीलेश्वर महादेव, मनसा देवी मंदिर, तो उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। भारत माता मंदिर दोस्तों उन्नीस सौ तिरासी में इंदिरा गांधी ने उद्घाटन किया था, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला है, पूर्णागिरी दुर्गा की प्रतिमा की पूजा कहाँ होती है? तो यहाँ से भी प्रश्न बनता है, ये होता है दोस्तों इसका उत्तर चंपावत में। चंपावत का दोस्तों जो टनकपुर है, टनकपुर तहसील, तो यहाँ है पूर्णागिरी दुर्गा की जो प्रतिमा की पूजा होती है यहीं होती है। और ये पूर्णागिरी जो दोस्तों मेला भी लगता है यहाँ, उत्तराखंड का सबसे लंबी अवधि का ये मेला लगता है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, और इसके अलावा अभी और हिंदी आनी बाकी है, अभी और उत्तराखंड के प्रश्न हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रश्न अभी और बचे हैं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अगला प्रश्न है यहाँ पर, अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस घर से स्थापित किए थे वह था सिसोदियों से, राठौड़ों से, कछवाओं से या फिर बुंदेलू से। तो इसका सूत्र है दोस्तों बुंदेलू से, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, एग्जाम में आपको निश्चित रूप से देखने को मिल सकता है। औरंगजेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विजित किया था वे थे, वे थे दोस्तों बीजापुर तो था, बीजापुर इसमें भी है, बीजापुर इसमें भी है, इसमें नहीं, ये ऑप्शन कट गया। और इसका सूत्र यहाँ पर बीजापुर है और यहाँ पर गोलकुंडा है, तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर हमारा सी। तो बीजापुर और गोलकुंडा को औरंगजेब ने विजित किया था दक्षिण में, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, मुगल बादशाहों में किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी थी? औरंगजेब, जहांगीर, अकबर या फिर बाबर। तो बाबर की बाबरनामा वो तो तुर्की में थी। ये हो जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर सी, जहांगीर। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, युवा बंगाल आंदोलन के नेता कौन थे? ये आपको बताना है। पर राजा राम मोहन राय, हेनरी विवियन डेरिजियो। जी हाँ दोस्तों, इसका सही उत्तर यहाँ पर हेनरी विवियन डेरिजियो युवा बंगाल आंदोलन, यंग बंगाल मूवमेंट के नेता थे। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है, थियोसोफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहाँ अपना मुख्य कार्यालय खोला था? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों कब खोला था? तो अठारह सौ बयासी में खोला था। तो कहाँ खोला था? ये खोला दोस्तों अडियार में। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जनभाषण कहाँ दिया? लखनऊ, बम्बई, चंपारण या फिर वाराणसी। अब दोस्तों जिन अभ्यर्थियों ने सही से पढ़ा होगा, लगभग कि अस्सी प्रतिशत अभ्यर्थियों ने चंपारण किया होगा, पर दोस्तों गलत उत्तर है। इसका उत्तर है दोस्तों यहाँ पर वाराणसी। तो बिल्कुल सही उत्तर है, बिल्कुल ही सही उत्तर है। महात्मा गांधी ने भारत में अपना पहला जनभाषण दोस्तों वाराणसी में दिया था। एग्जाम में बन सकता है, फिर गलती होगी, फिर आंसर की आप मिलाएंगे तो फिर ये कैसे दे दिया वहां पर होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने सत्याग्रह शब्द को गढ़ा? तो सत्याग्रह दोस्तों इसका उत्तर है यहाँ पर महात्मा गांधी जी ने। तो ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न दोस्तों संविधान से है, बिल्कुल धांसू प्रश्न है। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? अब ऑप्शन देखिए दस, बारह, तेरह या फिर पंद्रह। बिल्कुल दोस्तों पास पास के ऑप्शन है। तो महिला सदस्यों की दोस्तों जो संख्या थी वो थी पंद्रह। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर, और ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, इनमें से किसने संविधान सभा में यह कहा था कि 26 जनवरी 1950 को भारत विरोधाभास के जीवन काल में प्रविष्ट हो रहा है? नेहरू ने कहा था, मुखर्जी ने कहा था, एसपी मुखर्जी, अंबेडकर ने या फिर गांधी जी ने।
दोस्तों ये कहा था वी आर अंबेडकर ने। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष प्रोटेम स्पीकर को कौन नियुक्त करता है? दोस्तों निवर्तमान लोकसभा अध्यक्ष नहीं, इसका उत्तर होगा यहाँ पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है अस्थायी लोकसभा अध्यक्ष प्रोटेम स्पीकर की नियुक्ति। अगला प्रश्न है, लोकसभा की किस बैठ लोकसभा की बैठक किस प्रकार समाप्त की जा सकती है? विघटन द्वारा, स्थगन द्वारा, सत्रावसान द्वारा या इनमें से सभी द्वारा? दोस्तों इन सभी के द्वारा लोकसभा की जो बैठक है वो समाप्त की जा सकती है। अगला प्रश्न है दोस्तों, यहाँ पर आपको उत्तराखंड के प्रश्न देखने को मिलेंगे। इसके बाद फिर उत्तराखंड हिंदी, तो सब कुछ अभी बहुत ज़्यादा प्रश्न बचे हैं। तो उत्तराखंड का प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, वशिष्ठ गुफा कहाँ स्थित है? तो वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठाश्रम, वशिष्ठ कुंड, तो ये सभी आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों टिहरी जनपद में। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला है फूलों की घाटी स्थित है। तो फूलों की घाटी दोस्तों चमोली में है, तो चमोली यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उत्तराखंड। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के किस जिले में सर्वप्रथम आयुष्मान भारत योजना लागू की गई? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। आयुष्मान भारत योजना उत्तराखंड के जिन जिलों में सर्वप्रथम लागू की गई थी वह दोस्तों पौड़ी और रुद्रप्रयाग। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, पौड़ी और रुद्रप्रयाग। अगला प्रश्न है यहाँ पर 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड के किस जिले की महिला साक्षरता दर न्यूनतम है? तो दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब आपको यहाँ पर उधम सिंह नगर नहीं करना, जो अभ्यर्थी करेंगे उनका नंबर एक नंबर तो गया गया और जीरो दशमलव दो पाँच ये भी गई। इसका उत्तर दोस्तों न्यूनतम महिला साक्षरता वाला दोस्तों वह है टिहरी, सॉरी टिहरी का उत्तरकाशी, मैंने बोल गलत दिया लेकिन ठीक यहाँ पर उत्तरकाशी, उत्तरकाशी के बाद फिर आता है टिहरी, ये हो जाएगा यहाँ पर उत्तरकाशी। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के कुल भूक्षेत्र का प्रतिशत जो वनाच्छादित है वो आपको यहाँ पर बताना है। उत्तराखंड के कुल भूक्षेत्र का प्रतिशत जो वनाच्छादित है, तो इसका क्षेत्र है दोस्तों हमारा ऑप्शन नंबर बी पैंसठ प्रतिशत। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न यहाँ पर, निम्नलिखित में से कौन सा राजा 1804 में खुड़बुड़ा के युद्ध में मारा गया? दोस्तों ये पिछली बार पटवारी के एग्जाम में भी प्रश्न बना था यहाँ से, तो इसका उत्तर होगा यहाँ पर प्रद्युम्न शाह। प्रद्युम्न शाह 1804 में, 14 में 1804 को खुड़बुड़ा के युद्ध में मारे गए थे। खुड़बुड़ा देहरादून में है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। दोस्तों अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप इस सीरीज को देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड के एक स्थानीय देवता के मंदिर में लोग पत्र द्वारा न्याय के लिए गुहार लगाते हैं, वह देवता कौन है? गोलू देवता, हरुहित, मणिभद्र, बोखनाग।
दोस्तों ये हो जाएगा अल्मोड़ा में है, गोलू देवता चिताई मंदिर अल्मोड़ा। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। ये प्रश्न भी दोस्तों आयोग ने पूछा हुआ है, तो ये आयोग ने पूछा हुआ है ये प्रश्न भी। अगला प्रश्न है, इनमें से उत्तराखंड उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो इसका उत्तर है दोस्तों ए ए देसाई। तो अशोक अभ्यंकर देसाई वर्तमान में है, आर एस चौहान ग्यारहवें हैं, तो पहले थे यहाँ पर ए ए देसाई, अशोक अभ्यंकर देसाई। अगला, उत्तराखंड का न्यूनतम भौगोलिक क्षेत्रफल वाला जनपद है, मतलब कि उत्तराखंड के किस जनपद का क्षेत्रफल सबसे कम है? ये हो जाएगा दोस्तों चंपावत। रुद्रप्रयाग चंपावत का है सत्रह सौ छियासठ, ये भी आपको याद रखना होगा। रुद्रप्रयाग फिर उन्नीस सौ चौरासी, तो ये आपको याद रखने होंगे। फिर बागेश्वर आएगा, हरिद्वार, इस तरह से बढ़ते जाएंगे, फिर उधम सिंह नगर, ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा चंपावत। अगला, रुद्रप्रयाग में किन नदियों का संगम होता है? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी। तो हो जाएगा अलकनंदा और मंदाकिनी रुद्रप्रयाग में, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अलकनंदा नंदाकिनी नंदप्रयाग, अलकनंदा विष्णुगंगा विष्णुप्रयाग, अलकनंदा पिंडर या कर्णगंगा, ये हो जाएगा कर्ण प्रयाग। सभी ये चमोली में है, अलग ये अलकनंदा और ये मंदाकिनी हो जाएगा रुद्रप्रयाग। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है, चमोली जिले का नोटी क्षेत्र किस उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? अब एग्जाम में आप गए और माना एक क्वेश्चन दिख गया तो फिर मुश्किल वहां पर हो सकती है, पर अब नहीं होगी। चमोली जिले का नोटी क्षेत्र दोस्तों किस उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये ऑर्गेनिक के लिए प्रसिद्ध है। तो ऑप्शन नंबर सी होगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है, जागर निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? शिव पार्वती से, विष्णु लक्ष्मी से, राम सीता से या क्षेत्रीय देवी देवताओं से? तो ये हो जाएगा दोस्तों क्षेत्रीय देवी देवताओं से संबंधित है जागर। अगला प्रश्न है, बुखाल मेला उत्तराखंड के किस जनपद में लगता है? तो बुखाल मेला दोस्तों लगता है पौड़ी में, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला प्रश्न है, बगवाल मेला आयोजित होता है। दोस्तों ये कई बार पूछा जा चुका प्रश्न ये भी, बगवाल मेले से संबंधित प्रश्न है। तो हो जाएगा देवीधुरा चंपावत में होता है, बगवाल मेला राखी के दिन लगता है रक्षाबंधन के समय, तो देवीधुरा हो जाएगा इसका सही उत्तर, देवीधुरा चंपावत में। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में हर्बल रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है। दोस्तों हो जाएगा गोपेश्वर चमोली में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, उन्नीस सौ नवासी में बना था। अगला प्रश्न है यहाँ पर, बद्रीदत्त पांडे अल्मोड़ा अखबार के संपादक कब से कब तक रहे? दोस्तों ये हो जाएगा यहाँ पर 1913 से 1918 तक रहे थे बद्रीदत्त पांडे अल्मोड़ा अखबार के संपादक। अल्मोड़ा अखबार निकला था अठारह सौ इकहत्तर में। फिर अल्मोड़ा अखबार जब बंद हो जाता है तो उसके बाद बी डी पांडे बद्रीदत्त पांडे निकालते हैं शक्ति नामक साप्ताहिक अखबार 1918 से। तो इसका उत्तर होगा उन्नीस सौ तेरह से उन्नीस सौ अठारह।
अब दोस्तों यहाँ पर कुछ उत्तराखंड के इसके बाद और प्रश्न आएंगे। तो अगला प्रश्न यहाँ पर सैंधव का अर्थ निम्न में से क्या नहीं है? तो इनमें से आपको पता नहीं दोस्तों, हिंदी यहाँ पर है। सैंधव का दोस्तों घोड़ा, समुद्र, नमक या फिर सोना, कौन सा नहीं है? तो सैंधव का दोस्तों घोड़ा है, बिल्कुल है, समुद्र है, जी हाँ ये भी है, नमक ये भी है, ये हो जाएगा दोस्तों सोना नहीं है सैंधव का अर्थ। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी एग्जाम में प्रश्न बन सकता है, बिल्कुल आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अगला, सदुक्कड़ी किसकी भाषा है? तो सदुक्कड़ी दोस्तों ये है हमारी ऑप्शन नंबर ए कबीरदास की। तो सदुक्कड़ी कबीरदास की भाषा है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और कबीर के गुरु यहाँ पर रामानंद, ऑप्शन नंबर डी, तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। और आपको बताना है तुलसीदास के गुरु कौन थे, एग्जाम में बन सकता है। तुलसीदास के गुरु कौन थे करके ये आपको चैट बॉक्स में बताना है, तुलसीदास के गुरु, तो ये आप चैट बॉक्स में बताएगा। अगला है विस्मित का उपयुक्त अर्थ होगा। अब दोस्तों इस तरह के प्रश्न आयोग हर पेपर में इस तरह का कोई ना कोई एक आध प्रश्न जरूर पूछ रहा है। अभी हाल के पेपर में पूछा था। तो विस्मित का उपयुक्त अर्थ होगा भूला हुआ, बिछड़ा हुआ, परेशान या फिर हैरान। तो हो जाएगा दोस्तों हैरान। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर, विस्मित का अर्थ होगा हैरान। अगला, कापालिक का अर्थ क्या होता है? जो नर कपाल में भोजन करता है, जो तपस्या करता है, जो नदी के घाट पर कुटिया बनाकर तपस्या करता है। तो इसका उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, जो नर कपाल में भोजन करता है। अगला प्रश्न दोस्तों, कुछ संधि के प्रश्नों को यहाँ पर देख लेते हैं हम। पहला प्रश्न है, संकल्प में कौन सी संधि होगी? तो संकल्प में दोस्तों समधन कल्प ये हो जाएगी यहाँ पर व्यंजन संधि। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर, व्यंजन संधि। संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये हो जाएगा यहाँ पर व्यंजन संधि। अगला प्रश्न है, सप्तऋषि में संधि है। दोस्तों सप्तऋषि ये हो जाएगा सप्तधन ऋषि, तो ये दोस्तों यहाँ पर गुण संधि यहाँ पर है नहीं ऑप्शन, तो स्वर संधि हम कर लेंगे। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है यहाँ पर उल्लास में कौन सी संधि होगी? दोस्तों ये हो जाएगा उत्धन लास। उत्धन लास अगर इसका संधि विच्छेद करेंगे और संधि बनेगी इसमें व्यंजन संधि, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है, विजयोल्लास शब्द में प्रयुक्त संधि है। विजयोल्लास में इसमें आपको बताना है कौन सी संधि होगी, विसर्ग संधि, यण संधि, दीर्घ संधि या गुण संधि। दोस्तों विजय धन उल्लास ये बनेगी हमारी ये गुण संधि, तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर मामूर गोवा पत्तन स्थित है। दोस्तों ये कहाँ है? ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी गोवा में। तो गोवा में है मामूर गोवा पत्तन। अगला प्रश्न है, भारत के निम्नलिखित बंदरगाहों में से कौन सा एक उड़ीसा के तट पर है? तो ये हो जाएगा दोस्तों उड़ीसा पर पारादीप, क्योंकि मुंबई अलग है, हल्दिया पश्चिम बंगाल, विशाखापट्टनम ये आंध्र प्रदेश, ये हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर पारादीप। तो ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है दोस्तों, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, बिल्कुल आपको याद रखना है। जनसंख्या 2011 के अनुसार भारत में स्त्री साक्षरता की दृष्टि से जनसंख्या जनसंख्या 2011 के अनुसार भारत में स्त्री साक्षरता की दृष्टि से केरल के बाद दूसरा स्थान किसका है? तो ज़्यादातर अभ्यर्थियों को पता है केरल, केरल के बाद दूसरा ये हो जाएगा दोस्तों मिजोरम। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में आपको फिर से देखने को मिल सकता है, तो ये आप बिल्कुल याद रखिएगा, फिर से रिपीट प्रश्न हो सकता है। माल्थस का भी दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। माल्थस के अनुसार जनसंख्या नियंत्रण का सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय निम्नलिखित में से कौन सा है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, हो जाएगा माल्थस का जो जनसंख्या जन्म नियंत्रण सिद्धांत था, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल नगरीय जनसंख्या में महानगरों की जनसंख्या की प्रतिशतता थी। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, एग्जाम में बन सकता है। बाकी इकतीस, छत्तीस, बयालीस या उनचास, तो इनमें दोस्तों लगभग ठीक ठाक ऑप्शन है, पर आपको बयालीस भी याद रह जाए तो बाकी उतने, क्योंकि बयालीस में बयालीस पॉइंट इतना इतना दो ऑप्शन तो होंगे नहीं, तो इतना याद रख लीजिएगा बयालीस प्रतिशत से, तो बयालीस दशमलव इकसठ छः एक, तो बाकी इतने बयालीस में दो ऑप्शन नहीं आएंगे, बयालीस पॉइंट इतना इतना दो नहीं आएंगे, सिर्फ यही आएगा, तो बयालीस याद रख लीजिएगा, एग्जाम में आता है तो। अगला प्रश्न है, ब्लैक पगोड़ा के नाम से कौन सा मंदिर प्रसिद्ध है? अब दोस्तों ये कोणार्क नहीं करना है, ये हो जाएगा मार्तंड का सूर्य मंदिर। तो मार्तंड का सूर्य मंदिर हिंदी में आयोग ने पूछा था दोस्तों, मार्तंड का पर्यायवाची है, तो मार्तंड भी दोस्तों सूर्य का और मार्तंड का ही सूर्य मंदिर है। अगला प्रश्न है, खजुराहो के मंदिर किस राज्य में स्थित है? यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़ या उड़ीसा? तो खजुराहो दोस्तों हो जाएगा एमपी में, तो ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न है, किस नगर में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह है? दोस्तों यह है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है यह दोस्तों अकबर अजमेर में, अजमेर में है, ऑप्शन नंबर डी। अभी दोस्तों हिंदी के प्रश्न और आने वाले हैं, उत्तराखंड की और हैं, जीके भी है, तो सब कुछ है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर से कर दीजिए। अगर आपने दोस्तों इससे अलावा और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी आप लिस्ट में आकर आसानी से देख सकते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर इसरो का संक्षिप्त रूप है। तो इसरो का दोस्तों ये हो जाएगा इंडियन साइंटिफिक रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन नहीं, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, तो ऑप्शन नंबर बी ये हो जाएगा। बाकी इसरो की स्थापना हुई थी दोस्तों उन्नीस सौ उनसत्तर में, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनसत्तर को हुई थी इसरो की स्थापना। डीआरडीओ की स्थापना हुई थी डीआरडीओ 1960 में हुई थी।
तो इसका उत्तर का यहाँ पर इंडियन रिसर्च स्पेस और ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ उनसत्तर में स्थापना हुई थी इसरो की। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, अच्छा एनजीटी का पूर्ण रूप पूछा है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल कहाँ पर है? National green tribunal, option number A. NGT दोस्तों ये आया था 2010 में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एनजीटी दोस्तों बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, 2010 में आया था, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है एनजीटी 2010 में। अगला दोस्तों कुछ उत्तराखंड के महत्वपूर्ण ऑनलाइन प्रश्नों को हम देख लेते हैं, एग्जाम में दोस्तों बन सकते हैं। स्वामी रामतीर्थ किसके समय काल में टिहरी आया? नहीं, टिहरी आए होना चाहिए इज्जत के साथ, टिहरी आए दोस्तों कीर्ति शाह के समय आए थे, बाकी सुदर्शन शाह, कीर्ति शाह, नरेंद्र शाह, भवानी शाह ऑप्शन रहेंगे। तो 1902 में आए थे, कब आए? तो 1902 में किसके समय आए? तो कीर्ति शाह के समय। अगला है टिहरी में सरकारी प्रेस किसके समय स्थापित हुई? तो ये भी हुई थी दोस्तों महाराजा कीर्ति शाह के समय। तो ये भी आपको याद रखना है, टिहरी में सरकारी प्रेस कीर्ति शाह के समय स्थापित हुई। अगला प्रश्न है स्वामी रामतीर्थ स्मृति ग्रंथ तथा सुमन स्मृति ग्रंथ किसने लिखी? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, स्वामी रामतीर्थ स्मृति ग्रंथ तथा सुमन स्मृति ग्रंथ किसने लिखी? डॉक्टर भक्त दर्शन। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, स्वामी रामतीर्थ स्मृति ग्रंथ और सुमन स्मृति ग्रंथ। सिर्फ यही आएगा कि सुमन स्मृति ग्रंथ किसने लिखा, ऑप्शन में श्रीदेव सुमन, भक्त दर्शन, फिर कुछ और ऑप्शन होंगे इस तरह से। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, भक्त दर्शन। अगला है गढ़वाल में पौण टूटी कर लिया जाता था। गढ़वाल में पौण टूटी क्या था? एक कर था, इस तरह से प्रश्न बन सकता है। तो पौण टूटी दोस्तों कैस किस प्रकार का कर था? आयात निर्यात कर, पशुओं पर लगता था, कुछ भी मतलब ऑप्शन बनेगा। तो पौण टूटी दोस्तों जो कर था ये था आयात निर्यात कर। आपको याद होना चाहिए, बिल्कुल एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है और फिर से बन सकता है। अगला प्रश्न है यहाँ पर गोरखू ने गढ़वाल पर सर्वप्रथम कब आक्रमण किया? तो ये किया था दोस्तों सत्रह सौ इक्यानबे में। सत्रह सौ इक्यानबे में गढ़वाल के लंगूरगढ़ पर आक्रमण किया था। गोरखू ने सत्रह सौ इक्यानबे में गढ़वाल के लंगूरगढ़ पर आक्रमण किया था। अगला प्रश्न है सत्रह सौ इक्यानबे के लंगूरगढ़ के युद्ध के समय गढ़वाल के राजा कौन थे? तो प्रद्युम्न शाह दोस्तों उस समय गढ़वाल के राजा थे। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और प्रद्युम्न शाह के साथ ही दोस्तों फिर लंगूरगढ़ की संधि भी होती है। फिर बाद में क्योंकि हार जाते हैं तो फिर ये लंगूरगढ़ की संधि होती है। फिर 1803 में फिर जब भूकंप आता है भीषण, फिर उसका फायदा उठाते हैं गोरखा शासक। फिर महाराजा जो प्रद्युम्न शाह हैं, प्रद्युम्न शाह दोस्तों फिर ये खुड़बुड़ा के युद्ध में फिर ये वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं चौदह मई अठारह चार को।
अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, दूनागिरी मंदिर का निर्माण किसने कराया था? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, दूनागिरी मंदिर का निर्माण किसने कराया था? दोस्तों दूनागिरी कहाँ है? तो ये अल्मोड़ा में है, द्वाराहाट में। तो कत्यूरी शासक सुखाल देव ने कराया था दोस्तों, कत्यूरी शासक सुखाल देव ने कराया था दूनागिरी मंदिर का निर्माण। अगला है, छत्रयुक्त मंदिर किस वंश से संबंधित है? ऑप्शन है कि चंद वंश, कुणिंद वंश, पवार वंश, कुछ भी ऑप्शन रह सकता है। तो छत्रयुक्त मंदिर दोस्तों ये है कत्यूरी वंश से। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, बाकी ऑप्शन किस तरह से बनेगा वो मैंने आपको बता दिया है। 1955 में किस मुख्यमंत्री द्वारा कड़वाश्रम का जीर्णोद्धार करवाया गया? अब दोस्तों उस समय उत्तराखंड तो नहीं, तो ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, इसका उत्तर होगा यहाँ पर डॉक्टर संपूर्णानंद। 1955 में संपूर्णानंद के द्वारा कड़वाश्रम पौड़ी में है, मालिनी नदी के तट पर है, तो ये संपूर्णानंद के द्वारा जीर्णोद्धार कराया गया था। अगला प्रश्न है, बिनसर महादेव मंदिर का निर्माण किस चंद शासक ने कराया? तो ये कराया दोस्तों कल्याण चंद, तो ऑप्शन नंबर कोई नहीं, आदत है, ये हो जाएगा यहाँ पर कल्याण चंद। अगला प्रश्न है यहाँ पर रिचर्ड सेंटर बॉब बेकर पुस्तक, दोस्तों एग्जाम में जरूर बन सकता है, किसी न किसी एग्जाम में जरूर बन सकता है। रिचर्ड सेंटर बॉब बेकर पुस्तक के लेखक हैं दोस्तों सुंदर लाल बहुगुणा। बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, रिचर्ड सेंटर बॉब बेकर पुस्तक है सुंदर लाल बहुगुणा। अगली पुस्तक है दोस्तों, ये भी महत्वपूर्ण है, एग्जाम में बन सकता है, अंग्रेजों को हिंदुस्तान से निकाल दो पुस्तक है, अंग्रेजों को हिंदुस्तान से निकाल दो, ये पुस्तक थी दोस्तों भैरव दत्त धूलिया की। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, भैरव दत्त धूलिया, ऑप्शन नंबर कोई नहीं, भैरव दत्त धूलिया। अगला है, जगनी मेला कहाँ और कितने साल बाद लगता है? पहली बात प्रश्न बन सकता है कि जगनी मेला किस जनपद में आयोजित होता है, तो अब आप बताएंगे पथाड़ा, यहाँ पर पिथौरागढ़ में। जगनी मेला कितने साल बाद लगता है? 10 साल, 12 साल, 6 साल या 15 साल या फिर प्रतिवर्ष, ऑप्शन बनेगा तो 15 साल बाद। ज़्यादातर अभ्यर्थी क्या करेंगे, 12 साल करेंगे। अब आप इसे पढ़ने के बाद 15 साल करेंगे, क्योंकि 12 साल में बहुत है ना, जैसे नंदा देवी राजजात यात्रा है, कुंभ 12 वर्षों में लगता है, किरजी जो महोत्सव है, कंडाली जो है वो, वो भी 12 वर्षों में लगता है, बाकी बहुत सारे हैं। तो ये 15 वर्षों में लगता है पिथौरागढ़ में। अगला है सोम का भांडा नामक स्थान का है दोस्तों, ये हो जाएगा देवलगढ़ पौड़ी में है सोम का भांडा, याद रखना है। अगला है बाबा मोहन उत्तराखंडी ने उत्तराखंड की राजधानी गैरसैंण बनाने के लिए कितने बार अनशन किया? कितनी बार, कितने दिन? तो कितने दिन दोस्तों गए ये अड़तालीस उनतालीस दिन। तो बेनीताल का है चमोली में है, तो फिर यहाँ ये वीरगति को भी प्राप्त हो जाते हैं। बाबा मोहन उत्तराखंड ने अपने प्राणों को राज्य के हित में कब त्यागा, तो कब उत्सर्ग किया? तो 9 अगस्त 2004 को। तो आप, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, 9 अगस्त 2004 को बेनीताल चमोली में है।
अगला प्रश्न है यहाँ पर, उत्तराखंड खादी ग्रामोद्योग बोर्ड का गठन कब हुआ? तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, उत्तराखंड खादी ग्रामोद्योग बोर्ड ये बना था दोस्तों सत्रह अगस्त 2002 को। बिल्कुल आपको याद रखना है सत्रह अगस्त 2002 को। अभी दोस्तों कुछ प्रश्न और बचे हैं उत्तराखंड के, तो आप बने रहिएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, भारत के किस राज्य ने मलखंब को अपना राज्य खेल घोषित किया? दोस्तों मलखंब हो जाएगा मौ से मौ याद रखिए मध्य प्रदेश, तो ऑप्शन नंबर बी सीधे आपको याद रखना है मौ से मौ मलखंब। अगला, हाथी मैराथन निम्नलिखित में से किस शहर में आयोजित होता है? मंगलूर, कोहिमा, गंगटोक या त्रिचूर? हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए त्रिचूर। अगला प्रश्न है, किसी प्रोग्राम में बग क्या होता है? कंप्यूटर का महत्वपूर्ण प्रश्न है, बग क्या होता है? ये होता है दोस्तों एरर, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका बिल्कुल ही सही उत्तर। अगला प्रश्न है, मेमोरी शब्द किससे संबंधित है? तो आप सभी को पता है मेमोरी जो होती है दोस्तों स्टोरेज से संबंधित होती है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका बिल्कुल सही उत्तर। अगला प्रश्न है यहाँ पर, करो या मरो, डू और डाई का मंत्र किसने दिया था या नारा किसने दिया था? ये दिया था महात्मा गांधी ने, तो ऑप्शन नंबर डी आपको बिल्कुल याद रखना है, महात्मा गांधी। अगला प्रश्न है दोस्तों, ये तो और भी ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन, जो कि कब हुआ था 1931 में, अध्यक्षता किसने की थी? अब दोस्तों यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू आपको नहीं करना है, इसका उत्तर है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो अधिवेशन हुआ था कराची का 1931 में। अगला प्रश्न है यहाँ पर, साइमन कमीशन के बहिष्कार का मुख्य कारण था। दोस्तों साइमन कमीशन के जो बहिष्कार का मुख्य कारण था उसमें सभी सदस्य जो थे वो अंग्रेज थे, तो इस कारण इसका विरोध हो रहा था, तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो साइमन कमीशन दोस्तों भारत आया था 1928 में, नियुक्ति 27 में हुई थी। अगला प्रश्न यहाँ पर, निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों द्वारा भारतीय संविधान में नागरिकों को मूल अधिकार निश्चितता प्रदान करता है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये हो जाएगा अनुच्छेद 12 से 35 द्वारा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, याद रखिएगा अनुच्छेद 35 से अनुच्छेद 12 से 35। अगला प्रश्न है, नौकरियों तथा शिक्षण संस्थाओं में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा अनुच्छेद अधिकार प्रदान करता है? ये हो जाएगा दोस्तों अनुच्छेद 16, याद रखिएगा अनुच्छेद 16, 14 में विधि के समक्ष क्षमता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, आयोग इस प्रश्न को पूछ चुका है, बाकी हर जगह ये प्रश्न एग्जाम में बन चुका है। भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप से इसके आचरण का निर्देश करता है? इतने से आपको समझ जाना है अस्पृश्यता का उन्मूलन यानी कि अस्पृश्यता का अंत, तो अनुच्छेद 17 सीधे आपको बिल्कुल याद रखना है, बस एग्जाम में बनेगा, आप समझ जाइए। परिभाषा लंबी चौड़ी कुछ भी हो सकती है।
अगला प्रश्न दोस्तों, मुख्यतः गरीबी उन्मूलन हेतु निम्नलिखित में से किस प्रधानमंत्री ने मूल रूप से 20 सूत्रीय कार्यक्रम प्रारंभ किया? तो ये किया था दोस्तों इंदिरा गांधी ने, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न यहाँ पर, किस राज्य को अत्यधिक कुपोषण के कारण भारत का इथोपिया कहा जाता है? बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो आप इतना याद रखिए, भारत का इथोपिया किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है दोस्तों एमपी को। एमपी हो जाएगा इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न है, भारत किस देश को लौह अयस्क का सर्वाधिक निर्यात करता है? दोस्तों यूएसए नहीं है, यूके नहीं है, जर्मनी नहीं है, ये है जापान। तो जापान को करता है भारत सर्वाधिक लौह अयस्क निर्यात। अगला प्रश्न है, भारत में हीरे की खान है, तो दोस्तों एमपी हो जाएगा, पन्ना हीरा ये ये एमपी। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ यहाँ पर आपको हिंदी के प्रश्न देखने को मिलेंगे, तो सही शब्द आपको चुनना है, आपको बस निरीक्षण लिखना है। तो निरीक्षण हो जाएगा दोस्तों, बाकी ये गलत है, ये गलत है, देखने में सही नहीं लग रहे, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द का चयन करें। अब दोस्तों आपको लिखना है कवयित्री, कवयित्री आपको यहाँ पर लिखना है। तो यहाँ पर दोस्तों उतने टॉप ऑप्शन नहीं है, यहाँ पर कई बार होता है इस तरह से, वरना बहुत से अभ्यर्थी उसे करते। ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कवयित्री, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? दोस्तों क्यारी लिखना है, तो ये हो जाएगा क्यारी। अगला प्रश्न है दोस्तों, अभी कुछ क्वेश्चन और बचे हैं, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। तो अगला प्रश्न यहाँ पर, उत्तराखंड के प्रथम पुलिस महानिदेशक Ashok Kant Sharan, option number D. महिला कंचन चौधरी भट्टाचार्य। अगला उत्तराखंड के किन जनपदों में राजाजी नेशनल पार्क है? देहरादून, हरिद्वार, पौड़ी या उपयुक्त सभी। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका सही उत्तर। इसका क्षेत्रफल आपको बताना है चैट बॉक्स में, जो जो अभ्यर्थी अभी तक देख रहे हैं, क्षेत्रफल इसका कितना है ये आपको चैट बॉक्स में बताना है। 800 के आसपास है, 800 से ज़्यादा है, ये आपको बताना है। अगला है, निम्नलिखित तिथियों में से किस तिथि को उत्तराखंड में हिमालय दिवस मनाया जाता है? तो 9 सितंबर को मनाया जाता है दोस्तों हिमालय दिवस। घोषणा हुई थी 2014 में, मनाया गया पहली बार 2015 में। अगला, बीरेन्द्र डंगवाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया, उनकी पुस्तक, उनकी रचना, बाकी ये सभी उन्हीं की हैं। दुष्चक्र में सृष्टा ऐसी दुनिया में सब इनकी हैं। तो इनको दिया गया दोस्तों दुष्चक्र में सृष्टा के लिए 2004 में। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, याद रखना है। अगला प्रश्न यहाँ पर, भारतीय वन्यजीव संस्थान स्थित है। दोस्तों यह हमारा देहरादून में है, ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी राजपूत उपजाति सूर्यवंशी मानी जाती है? चंद्र रौतेला नहीं, पाल दोस्तों, इसका उत्तर है पाल। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ यहाँ पर वन लाइनर है जो आपको महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। तो यहाँ पर है प्रश्न, अयोध्या बाबरी मस्जिद ढांचा गिराए जाने के मामले में किस आयोग का गठन किया गया? एग्जाम में बनेगा कुछ भी आयोग, तो आपको याद रखना है लिब्राहन आयोग। तो आपको याद रखना होगा लिब्राहन आयोग, बाबरी मस्जिद बन सकता है एग्जाम में। अयोध्या बाबरी मस्जिद गिराए जाने के मामले में लिब्राहन आयोग का गठन हुआ था। बाबरी मस्जिद दोस्तों का ढांचा कब गिराया गया? तो 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानबे।
तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, छः दिसंबर उन्नीस सौ बयानबे। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है दोस्तों यहाँ पर, कांगो नदी या जायरे नदी अफ्रीका की दूसरी बड़ी नदी है। कांगो नदी कहाँ बहती है? तो अफ्रीका में। कांगो नदी या जायरे नदी अफ्रीका की दूसरी बड़ी नदी है जो विषुवत रेखा को दो बार काटती है। तो कौन सी नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है? तो कांगो या जायरे नदी। और डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, कांगो नदी पर लिविंग स्टोन जलप्रपात वो स्टैनली जलप्रपात है। प्रश्न बनेगा कि लिविंग स्टोन जलप्रपात, स्टैनली जलप्रपात किस नदी पर है? तो कांगो नदी पर है। और जाम्बेजी नदी पर दोस्तों विक्टोरिया जलप्रपात है। प्रश्न बन, बन सकता है कि जाम्बेजी जलप्रपात किस नदी पर है? दोस्तों ये बनेगा विक्टोरिया पर। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, विक्टोरिया जलप्रपात दोस्तों जाम्बेजी नदी पर। तो ये प्रश्न बन सकता है। दोस्तों ये थे आज के हमारे 128 महत्वपूर्ण प्रश्न। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन भी जरूर दबाएगा। इस तरह की सीरीज हमारे दोस्तों हर रोज़ आती है दिन में दो बजे। और इसके अलावा अगर आपने और पार्ट नहीं देखे हैं तो उन्हें भी आप लिस्ट में आकर देख लीजिएगा। तो thank you friend, thank you so much. मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।